नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करते हैं इन डिस्प्ले बायोमेट्रिक स्कैनर के बारे में, स्पेशली सैमसंग स्मार्टफोन के अंदर। क्या है ना कि वन you आई 5.1 के बाद में कुछ ऐसे स्मार्टफोन है जिनमें आपको दिक्कत देखने मिलती है, बायोमेट्रिक स्कैनर सही से वर्क नहीं करता, अनलॉक नहीं होता। तो बहुत सारे कमेंट्स आए कि भाई वन you आई 5.1 के बाद में ये दिक्कत आ रही है, और कुछ ऐसे स्मार्टफोन है स्पेशली Samsung A52s 5G, तो इसमें भी दिक्कत क्या आती है कि ये सही से वर्क नहीं कर रहा है बायोमेट्रिक स्कैनर इसका। और हाँ, कुछ और भी स्मार्टफोन हो सकते हैं जिनमें ऐसी दिक्कत आती है। तो अगर आपका भी सैमसंग स्मार्टफोन है, आपके स्मार्टफोन के अंदर भी अगर इन डिस्प्ले सेंसर है जो कि स्लो चलता है, फास्ट नहीं अनलॉक होता, कुछ भी दिक्कत है, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल पूरा देखो, ध्यान से देखो। आपको मैं एक क्लियर सोल्यूशन देने वाला हूँ कि आप क्या-क्या अप्लाई करोगे तो आपका बायोमेट्रिक स्कैनर बिल्कुल फास्ट हो जाएगा, बिल्कुल एक्यूरेट हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखो, अच्छे लगे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। ये है मेरे पास में A52s 5G और मेरे पास में A73 भी है और S21fe भी है। ओके, तो मैंने तीनों ही फ़ोन में वन you आई 5.1 का अपडेट कर लिया है। और उसके बाद में आप अगर देखो तो ये बायोमेट्रिक स्कैनर बहुत ही फास्ट वर्क कर रहा है। आपको बस सही से टैप करना पड़ता है। ये देखिए टैप अनलॉक हो जाता है, ये देखिए, तो कोई दिक्कत मुझे बिल्कुल भी फेस नहीं करनी पड़ रही। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है क्लोजअप, टफन ग्लास जो मैंने लगाया हुआ है। अगर आप टफन ग्लास लगाते हो तो इसका स्पीड कम हो जाता है, लेकिन यहाँ पे टफन ग्लास है और इसके ऊपर भी मुझे यहाँ पे टफन ग्लास मैंने लगाया हुआ है। आप यहाँ पे देखो तो इसके ऊपर आपको टफन ग्लास देखने मिल जाता है और ये भी बिल्कुल फास्ट वर्क करता है। ये देखिए टैप एंड अनलॉक, ओके, तो ये भी फास्ट अनलॉक कर रहा है, कोई दिक्कत मुझे नहीं आ रही। तो मैंने कैसे सेट किया आप इसको भी देख लीजिए एक बार। ये S21fe है, एकदम फास्ट। ओके, तो मैंने कैसे सेट किया, आपको क्या करना पड़ेगा कि भाई आपके सैमसंग स्मार्टफोन में कोई ऐसा इशू नहीं आएगा और आपका जो बायोमेट्रिक स्कैनर है बिल्कुल फास्ट अनलॉक हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको जाना सबसे पहले सेटिंग में, आप जाइए सेटिंग के अंदर और आपको यहाँ पे जाना है सबसे पहले डिस्प्ले के अंदर, और आप यहाँ पे क्या करो कि टच सेंसिटिविटी को क्या करो, आप ऑन कर दो। टच सेंसिटिविटी आपको ऑन कर देनी है। ओके, अगर आपने स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाया हुआ है तो, अगर नहीं लगाया तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हो। इसके बाद में आपको जाना है अपने बायोमेट्रिक स्कैनर के अंदर। आप यहाँ पे ढूंढो सिंपल से सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, आपको यहाँ पे नीचे देखने मिल जाएगा बायोमेट्रिक का ऑप्शन, क्लिक करो और आपका जो पहला बायोमेट्रिक सेंसर होगा आप उसको अनलॉक कर दो। अनलॉक बोल रहा हूँ, आप उसको रिमूव कर दो। ओके, तो ये देखिए मेरा जो पहले वाला था ये मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। ओके, ये मैंने यहाँ पे पहले वाले को रिमूव कर दिया। जितने भी पहले वाले होंगे fingerprint सेंसर आपने लगाए हुए आप उन सभी को रिमूव कर दो। ओके, अभी आपको क्या करना है कि जाना है fingerprint के अंदर और आपको नया सा यहाँ पे सेट करना है अपना फिंगर। लेकिन आपको करना क्या है कि आपकी जो स्क्रीन है यहाँ पे इसको आपको क्लीन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे अगर क्लीन नहीं होगी स्क्रीन तो ये सही से आपका फिंगर नहीं लेगा। और ये क्लीन होने के बाद में आपका जो थंब है या फिर आपका जो भी उंगली है उसको भी आप क्लीन कर लो। अगर वो गंदा होगा, उसमें कोई डस्ट होगी, वो सही से वर्क नहीं करेगा, यानी कि थंब आपका नहीं लेगा। और आपने टफन ग्लास लगाया हुआ है तो वो अगर अच्छे क्वालिटी का नहीं होगा या फिर बहुत ज़्यादा खराब हो चुका होगा तो आप उसको चेंज कराओ और नया टफन ग्लास लगाओ। पचास सौ रुपये का आ जाता है, आप उसको चेंज करवाओ। अभी हम यहाँ पे फिर से रजिस्टर करते हैं, यानी कि नए से। तो यहाँ पे ये देखिए हम गए इसके अंदर और यहाँ पे कंटिन्यू कर दिया। अब यहाँ पे वन you आई 5.0 के बाद में आपको नया सा मिलता है इंटरफेस। और आपको यहाँ पे थंब रजिस्टर करना है तो आप इसको सभी कुछ एंगल से करो, बिल्कुल वेरियस एंगल से। ये देखिए वन टू, आप इसको आगे पीछे ऊपर नीचे बिल्कुल आप बिल्कुल इसको अलग अलग तरीके से यहाँ पे सेट करते जाओ। और आप इसके ऊपर लगातार ये पांच उंगलियों को भी सेट कर सकते हो, यानी कि आप इनको भी सेट कर सकते हो, तो आप इससे भी fingerprint अनलॉक कर सकते हो। ये देखिए, जैसे कि मैं इनको भी सेट कर रहा हूँ तो आप इनको भी सेट कर सकते हो। ये देखिए, अगर सेट नहीं होता है तो आप यहाँ पे चेंज करते जाओ अपने पोजीशन को। ये देखिए इस तरह से थोड़ा आपको दबा के प्रेस करना है, बहुत आसान है, आपको बिल्कुल अलग अलग तरीके से करना है। ये देखिए डन हो चुका है, ये डन कर दिया हमने, कंप्लीट हो चुका है। तो आपको यहाँ पे देखने मिलता है दो एनिमेशन, एक तो यहाँ पे ही है, आपने जैसे रजिस्टर किया आपको यहाँ पे देखने मिलता है शो एनिमेशन when unlocking. अगर आप यहाँ पे अनलॉक करते हो तो आपको एनिमेशन देखने मिलेगा सर्कल वाला, वो आपको यहाँ पे बंद करना है, जो कि ऑन रहेगा, बंद कर दीजिए। आपको यहाँ पे और एक एनिमेशन देखने मिल जाएगा शो अनलॉक ट्रांजिशन इफेक्ट, आपको ये भी बंद कर देना है। ओके, ये दो बंद कर दो और आपको यहाँ पे बाहर निकल जाना है। अभी इसके बाद में आपको करना क्या है कि आपको देखना है अनलॉक करके। ये देखिए हम करते हैं अभी अनलॉक, ये देखिए टैप किया अनलॉक, ओके टैप किया अनलॉक, ओके। अब यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा अलग एंगल से कर लेते हो, ये देखिए, तो फिर ये अनलॉक फिर भी हो जा रहा है, देखिए कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए, तो हम इस एंगल से भी करते हैं अनलॉक, बिल्कुल फास्ट हो रहा है, कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आ रही है। बस आपको रजिस्टर करते वक्त यहाँ पे जैसे आप अनलॉक कर रहे हो वैसे आपको रजिस्टर करना है हर एक एंगल से। ओके, आप यहाँ पे कोई भी चार पांच उंगलियों को भी यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो। हमने यहाँ पे इसको भी किया था, तो देखते हैं इससे अनलॉक होता है नहीं, एक ही बार किया था तो हो सकता है कि शायद से ना हो, लेकिन हाँ हो चुका है। देखिए, तो इससे भी हो रहा है और इससे भी हो जाता है। तो आप जिन उंगलियों को ऐड करोगे आप उससे इसको अनलॉक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको पहली बात तो ये जो है ना इसको क्लीन कर लेते जाना है, उसके बाद ही आपको रजिस्टर करना है और अपने अंगूठे को भी क्लीन रखो। और पहली बात तो ये स्क्रीन गार्ड अगर सही नहीं होगा तो उसको आप चेंज करवा लो, ये सबसे पहली बात। और टच सेंसिटिविटी को आपको ऑन करके रखना है डिस्प्ले के अंदर जा करके, और अगर आपने पहले रजिस्टर करके रखा हो तो उसको आप बिल्कुल रिमूव करो और नए से सेट करो। ओके, तो अभी बिल्कुल फाइन वर्क करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसको अप्लाई करना है और यहाँ पे बिल्कुल फास्ट अनलॉक होने लग जाएगा।